दोस्तों, इस वीडियो में हम अपना ब्लॉग के सभी पोस्ट के लास्ट में ऑथर बॉक्स बनाना सीखेंगे। जैसे ये मेरा एक पोस्ट है और इसके लास्ट में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यही ऑथर बॉक्स इसे ही कहा जाता है। यहाँ पे मेरा फोटो लगा है और ये मेरे बारे में लिखा हुआ है और इसके बाद नीचे ये हमारा सोशल प्रोफाइल का आइकन है। तो अगर कोई भी इस प्रोफाइल पे जैसे फेसबुक वाला पे क्लिक करेगा तो वो मेरा फेसबुक पेज पे आ जाएगा। फिर यहाँ से वो मुझे मेरा फेसबुक पेज को फॉलो या फिर लाइक कर पाएगा। ये देखिए, ये पेज मेरा फेसबुक पेज ओपन हो गया। अब यहाँ से वो लाइक कर पाएगा या फिर अगर वो इस पर क्लिक करेगा इंस्टाग्राम वाला पे तो इंस्टाग्राम पे चला जाएगा, फिर यहाँ से लिंक्डइन पे, फिर यहाँ से Twitter पे और फिर यहाँ से यूट्यूब चैनल पे भी जाके वो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर पाएगा। तो इस ऑथर बॉक्स को बनाना ज़रूरी होता है क्योंकि इससे आपका यूजर के नज़र में आपका ट्रस्ट बढ़ता है, क्योंकि आपके हर पोस्ट के अंत में आपका ऑथर बॉक्स होता है और आपकी पूरी जानकारी यहीं पे मिल जाती है। वैसे ये सब जानकारी हमारा अबाउट अस पेज में भी होता है, लेकिन हर पोस्ट के लास्ट में भी होना चाहिए। तो इससे गूगल के नज़र में भी हमारा साइट का ट्रस्ट बढ़ता है। तो इस ऑथर बॉक्स को लगाने के लिए अगर आप अपने साइट पे यहाँ पे आने के बाद और यहाँ पे आके और यहाँ एडिट प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आके आप अपना जानकारी दे सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं, लेकिन ये चीज़ वहाँ पे पोस्ट के लास्ट में नहीं दिखता है। फिर आप यहाँ पे फ़ोटो भी डाल सकते हैं, लेकिन ये सभी चीज़ें नहीं दिखती है। अभी देखिए, ये एक नया साइट है और इसका पोस्ट मैंने ओपन किया तो इसके लास्ट में मैं जाऊँगा तो यहाँ पे कोई ऑथर बॉक्स नहीं है। और यही इस वाले ब्लॉग में अगर देखें तो पोस्ट के लास्ट में ऑथर बॉक्स दिखेगा। तो इस ऑथर बॉक्स को कैसे बनाना है, अभी इसके लिए हमें एक प्लगइन को इंस्टॉल करना होगा और उस प्लगइन को इंस्टॉल करके सभी सेटिंग्स को कर लेंगे तो आपके सभी पोस्ट के लास्ट में ऑथर बॉक्स अपने आप बन जाया करेगा। आप जो भी यहाँ पे डालेंगे जानकारी वो यहाँ पे दिखा करेगा ये इस तरीके से, और जो भी नया पोस्ट डालेंगे उसमें भी अपने आप ही ये ऑथर बॉक्स दिखने लगेगा। तो इसके लिए आपको प्लगइन इंस्टॉल करना है। आप यहाँ पे अपना वर्डप्रेस एडमिन पैनल में लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद यहाँ प्लगइन के ऊपर क्लिक करें और आप यहाँ पे प्लगइन लिस्ट में आ जाएंगे। अभी आप यहाँ पे ऊपर एड न्यू के बटन पे क्लिक करें तो यहाँ पे प्लगइन इंस्टॉल करने का ऑप्शन आ जाएगा। अभी यहाँ पे सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है सिंपल ऑथर बॉक्स। ये देखिए, मैं जूम करके दिखा दे रहा हूँ। इस तरीके से सिंपल ऑथर बॉक्स जब टाइप करेंगे तो ये आपके सामने सबसे पहला प्लगइन ही आ जाएगा, सिंपल ऑथर बॉक्स। इसको अभी इस समय पचास हज़ार लोग एक्टिव कर रखे हैं, इस्तेमाल कर रखे हैं और इसे करीब करीब पौने पाँच रेटिंग मिला हुआ है। तो इसे इंस्टॉल करने के लिए यहाँ इंस्टॉल नाउ बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोबारा से एक्टिवेट के बटन पे क्लिक कर देंगे तो ये प्लगइन जो है एक्टिवेट हो जाएगा। अभी इस नोटिफिकेशन को यहाँ पे डिसमिस करिए। तो हम यहाँ पे प्लगइन लिस्ट में आ गए हैं और ये रहा सिंपल ऑथर बॉक्स। इसके नीचे यहाँ पे कॉन्फ़िगर ऑथर बॉक्स लिखा है, इसके ऊपर क्लिक करिए।
और इसके बाद ये अपना प्लान दिखा रहे हैं, तो इसको स्किप करिए, बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, वो हट जाएगा। तो आप इस वाले पेज पे आ जाएंगे। अभी आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, हमें जो बदलाव करना है वो यहाँ ऊपर यहाँ पे आपका प्रोफाइल आइकन और नाम दिखेगा, इसके ऊपर माउस कर्सर लाएंगे और फिर यहाँ पे एडिट प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे इस वाले पेज पे आ जाएंगे। अभी इसमें नीचे आ जाएंगे और यहाँ पे ये एक बॉक्स आ गया। अभी इस बॉक्स में आपको जो भी लिखना है अपने बारे में वो लिख लेंगे। तो मैं यहाँ पे दो तीन लाइन लिख के रखा हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से लिख दिया। अभी इसमें इधर नीचे के तरफ एक तो यहाँ पे है आपका प्रोफाइल आइकन फ़ोटो अपलोड करने के लिए, इसमें नहीं करना है। नीचे आएंगे तो ये रहा ऑथर बॉक्स के लिए का जो ऑप्शन है। अभी यहाँ पे अपना एक फ़ोटो अपलोड करना है तो यहाँ अपलोड इमेज के बटन पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे अपलोड फाइल के बटन पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे सिलेक्ट फाइल के बटन पे क्लिक करेंगे। तो आपके कंप्यूटर में जो भी आप रखे हैं अपना फ़ोटो उसको यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। तो मेरे पास ये एक ये फ़ोटो है, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा, फिर यहाँ ओपन के बटन पे क्लिक कर दूंगा और इसके बाद यहाँ पे अपडेट के बटन पे क्लिक कर देंगे तो ये फ़ोटो यहाँ पे आ जाएगा। अभी हमने यहाँ पे इमेज भी अपलोड कर दिया और यहाँ पे बॉक्स में लिख भी दिया। आप चाहें तो इसमें किसी टेक्स्ट पे लिंक भी लगा सकते हैं, उसके लिए उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे लिंक के बटन पे क्लिक करना है और जो भी लिंक है यहाँ पे पेस्ट करने के बाद यहाँ पे इस तीर के निशान पे क्लिक कर देना है। तो फिलहाल मुझे लिंक नहीं लगाना है। अभी हम अपना सोशल प्रोफाइल का लिंक यहाँ पे ऐड करेंगे, इसके लिए नीचे आएंगे और यहाँ पे लिखा हुआ है सोशल मीडिया लिंक्स। तो यहाँ पे ऐड दिस इस बटन पे क्लिक करेंगे और आपके पास अगर फेसबुक पेज का लिंक डालना है तो यहाँ फेसबुक को चुन लेंगे और फिर यहाँ पे फेसबुक पेज के लिंक को पेस्ट कर देंगे। तो मैं अपना फेसबुक पेज को यहाँ पे ओपन कर रखा हूँ, इसका लिंक यहाँ से ऊपर से कॉपी कर लेंगे और फिर वापस आएंगे यहाँ पे और यहाँ पे क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। ये मैंने पेस्ट कर दिया। और उसके बाद फिर दूसरा सोशल मीडिया प्रोफाइल का लिंक ऐड करने के लिए यहाँ ऐड न्यू सोशल प्लेटफॉर्म इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ऐसा ही एक नीचे भी आ जाएगा। अब यहाँ पे आप क्लिक करके और कोई दूसरा चुन लेंगे, जैसे इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम के ऊपर क्लिक करेंगे और फिर इंस्टाग्राम का लिंक यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। आप अपना इंस्टाग्राम प्रोफाइल का लिंक पेस्ट करने के बाद यहाँ नीचे अपडेट प्रोफाइल के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे वैसे ये जानकारी यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। और अब हम अगर यहाँ पे अपना देखिए यहाँ पे अभी नहीं है ऑथर बॉक्स, अगर अब हम इसे रिफ्रेश करेंगे तो इस पोस्ट में ये इस तरीके से आ गया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फेसबुक का आइकन आ गया। अगर कोई इस आइकन पे क्लिक करेगा तो वो मेरा फेसबुक पेज पे ये इस तरीके से आ जाएगा। तो ऐसे करके आप अपना, क्योंकि मैंने सिर्फ फेसबुक का ही जोड़ा था इसलिए सिर्फ फेसबुक दिखा रहा है, आप इंस्टाग्राम, यूट्यूब जितने भी आपका सोशल प्रोफाइल है उसका यहाँ पे बटन लगा सकते हैं। अभी यहाँ पे जो फेसबुक का आइकन है इसका आप डिज़ाइन कर सकते हैं और ये जो ऑथर बॉक्स है इसको भी अलग-अलग कलर में इसका बॉर्डर बना सकते हैं, इसका बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आप वापस यहीं पे आएंगे और फिर से यहाँ पे प्लगइन के ऊपर क्लिक करेंगे और इसके बाद सिंपल ऑथर बॉक्स के नीचे कॉन्फ़िगर ऑथर बॉक्स के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप इसके सेटिंग्स पे आ जाएंगे।
और यहाँ से आप इसे मैनेज कर सकते हैं। ये जितने भी बटन दिए हैं इस बटन को ऑन करके अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो इसी में नीचे यहाँ पे कलर का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अलग-अलग ऑथर नेम का कलर यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, बॉर्डर का कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, बैकग्राउंड कलर को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ऐसा करके आप इसको, इसके सेटिंग्स को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे अपीयरेंस के ऊपर क्लिक करके और इसके सेटिंग्स को भी आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो इसमें जितने भी आपको सेटिंग्स को चेंज करना है उसके लिए बाएं साइड में ये सभी ऑप्शन दिए गए हैं। इस पे एक एक करके टाइपोग्राफी के ऊपर क्लिक करके और इसमें आपको किस तरीके से उसका जो बैकग्राउंड का साइज वगैरह है उसको मेंटेन करना है, ये सभी चीज़ें आप यहाँ पे क्लिक कर करके जिसके ऊपर क्लिक करेंगे उसका सेटिंग्स दाहिने साइड में ओपन हो जाया करेगा और फिर आप उसे कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे करके आप सिंपल ऑथर बॉक्स प्लगइन के मदद से इस तरीके से आप एक ऑथर बॉक्स बना सकते हैं। और हमने तो बिल्कुल सिंपल सा बनाया है, आप इसे चाहें तो और भी अच्छा से डिजाइन कर सकते हैं, इसके कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो फिर इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं।